नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं इस YouTube video tutorial में। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी इस तो आप लोगों ने इंटरनेट पे या मेरी कई सारी क्लासेस में मुझे देखा होगा कि डिक्लेयर करते हो कि dim r as a range, dim r as a range करके या फिर स्ट्रिंग करके, वेरिएबल करके, इंटीजर करके, या फिर ऐसे ही आप ABCD को लेते हुए देखा था। तो बेसिकली है क्या ये चीज? तो अगर आपको VBA macro में कोई फॉर्मूला लगाना है, कोई कैलकुलेशंस करनी है, तो उसका रिजल्ट कहीं ना कहीं होल्ड करना पड़ेगा आपको। क्या सर? तो रिजल्ट जैसे मान लीजिए मुझे 10 + 20 करना है, तो 10 + 20 का रिजल्ट कहाँ होल्ड होगा? खाए तो मुझे एक रेंज देना होगा कि रेंज a1 dot value या a2 dot value equal to, लेकिन हर बार हम इसको वैल्यू इक्वल टू 10 + 20, तो हर बार हम data रेंज, एक रेंज को तो नहीं यूज कर सकते, क्योंकि हर बार मैं एक रेंज यूज करूंगा तो फिर वो रेंज को खाली, वहां पे खाली होना चाहिए, नहीं तो फिर क्या होगा, आप उसके data को रिप्लेस मार देगा। ठीक है, तो यहाँ पे इस चीज से बचने के लिए हम ABCD ऐसे वेरिएबल ले लेते हैं। तो कहने का मतलब है कि हम जब इस तरह से वेरिएबल ले लेते हैं तो हमें डिफाइन करने की जरूरत क्यों पड़ती है? तो बेसिकली कास्टिंग के लिए, उसकी कास्ट, उसकी टाइप को डिसाइड करने के लिए, क्योंकि मैं a equal to यहां भी ले सकता हूं और नीचे मैं f a equal to text भी ले सकता हूं। तो मुझे वैलिडेशन लगाना है कि टेक्स्ट एक्सेप्ट ना करे इस वेरिएबल पे, क्योंकि इस वेरिएबल पे कैलकुलेशन हो रही है, तो यहां पे टेक्स्ट को एक्सेप्ट करना थोड़ी सी गलत होगा। ठीक है, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं कि dim r as a, sorry a है ना, a as a, हमने बोल दिया इंटीजर, तो अब अगर कोई इस पे टेक्स्ट डालेगा तो उसको error शो करेगा, वो शो करेगा टाइप मिसमैच का। तो अगर आप एक वेरिएबल पे कोई और तरह के data को डालते हैं जो उसके कास्ट का नहीं है तो टाइप मिसमैच का error देगा। तो इस तरह के वैलिडेशन को करने के लिए, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि हम data, सबसे पहली चीज को समझिए कि हम वेरिएबल्स लेते क्यों हैं और उसको हम डिफाइन क्यों करते हैं। दो कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आया?
जी सर।
सोनू कुमार जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
यस सर, सुन रहा हूँ मैं।
मुझे समझाइए कि हम data टाइप क्यों लेते हैं।
सर किसी भी एक स्पेशल टाइप की data को स्टोर करने के लिए, जैसे कि अगर मुझे टेक्स्ट यूज करना है तो टेक्स्ट का data की टाइप लेंगे, और अगर मुझे कैलकुलेशन करनी है तो
नहीं, आप गलत बोले, गलत बोले, इस तरह से नहीं बोलिएगा। इस तरह से इंटरव्यू में बोलिएगा तो छाट ही देगा आपको। इसको इस तरह बोले कि मुझे VBA के रनिंग टाइम में अपने वैल्यू को कहीं टेम्पररीली होल्ड करना है, उसके लिए कैलकुलेशन करता है, चाहे value manual box input box के जरिए इनपुट हो या किसी फंक्शन की कैलकुलेशन हो, समझे? ये रनिंग टाइम के लिए है, क्योंकि ये ए हमेशा के लिए नहीं है। जैसे एंड सबसे बाहर निकलेगा ए का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। बात समझ गए? तो टेम्पररीली होल्ड करने के लिए, राइट।
बिल्कुल सर।
और हम कास्टिंग क्यों करते हैं, मैंने डिफाइन क्यों करते हैं, ताकि हम वैलिडेट कर सके कि इस data पे इसी कास्ट का वैल्यू इंसर्ट हो। या दूसरा, जैसे कि मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे कर दिया k equal to 25.36 या फिर 25 को हमने डिवाइड कर दिया 3 से, तो रिजल्ट ऑब्वियसली बात है कि ये इसमें आएगा, डेसिमल्स में आएगा, लेकिन मुझे डेसिमल्स नहीं रखने हैं, मुझे वैल्यू को राउंड करना है। तो हम अगर यहाँ पे dim k as a long या इंटीजर डिफाइन कर दें तो वैल्यू पे k पे जो है ना सिर्फ माने कि राउंड होके स्टोर होगा, इस पे वैल्यू जो है आपका डेसिमल स्टोर नहीं होगा, क्योंकि ये इंटीजर डेसिमल को स्टोर नहीं करता है। तो दो चीजें हैं कि सबसे पहले हम क्या करते हैं कि वैल्यू को वैलिडेट करते हैं कि इसमें इसी तरह का एंट्री हो, और दूसरा जो वैल्यू हमें चाहिए वही मिले, बाकी को वो हटा दे उसके। अब इंटीजर, कहीं पे इंटीजर देखा था, कहीं पे लॉन्ग देखा था, ये होता क्या है, क्या क्या उसका क्या कितने तरह का है। तो अगर हम कैटेगरी बाय कैटेगरी चले तो हम नंबर की पहले बात करते हैं। तो नंबर में सबसे छोटा होता है वो होता है dim a as a byte, ठीक है। फिर आता है इंटीजर, उसके बाद आता है dim a as a long, उसके बाद आता है dim a as a double, ठीक है। तो नंबर में बेसिकली चार है, बाइट, इंटीजर, लॉन्ग, डबल। तो इसका क्या यूज है? अगर आपने बाइट लिया तो बाइट में आप जो है वैल्यू जो है 0 से लेके सिर्फ 255 तक ही होल्ड कर सकते हैं, माइनस नहीं और डेसिमल्स नहीं। अगर आपको इससे ज्यादा बड़ा वैल्यू होल्ड हो सकता है तो आप इंटीजर लें। तो इंटीजर में जो होता है वो होता है कि -32,000 समथिंग से +32,000 समथिंग तक जाता है। उससे ही बड़ा चाहिए तो लॉन्ग लेते हैं। लेकिन ये तीनों पे बाइट, इंटीजर, लॉन्ग, बाइट से छोटा है, उससे बड़ा इंटीजर है और सबसे बड़ा लॉन्ग है। और डबल जो है उन सबों से बड़ा है, लेकिन डबल की खासियत है कि वो डेसिमल्स को भी स्टोर करता है, लेकिन बाकी के ऊपर तीनों वैल्यू डेसिमल्स को स्टोर नहीं करते हैं। तो नंबर के लिए 4 है। उसके बाद अगर हम बात करें कि मैं करूं dim a as a boolean, तो a as a Boolean कर दिया, इसका मतलब है कि a के ऊपर ट्रू एंड फॉल्स he store होगा, ट्रू एंड फॉल्स स्टोर होगा। उसके बाद नेक्स्ट जो आता है वो आता है अगर डेट एंड टाइम है तो हमने कर दिया dim a as a date and time, date sorry. और एक चीज ध्यान रखिएगा, मैं एक ही नाम का वेरिएबल बना रहा हूं, लेकिन ऐसा गलत है, एक नाम के दो वेरिएबल नहीं होते हैं। तो मैं तो ऐसे ही दे रहा हूं, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है।
जी सर।
तो डेट कर दिया तो क्या होगा कि a equal to आप यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में डेट डालेंगे तो कन्वर्ट करके डेट या कन्वर्ट करके टाइम वो चेंज कर देगा, समझे? तो जिस फॉर्मेट में लिखे वो ऑटोमेटिक फॉर्मेट चेंज कर लेगा डेट।
तो डेट के लिए होता है। अब मुझे मान लीजिए कि टेक्स्ट वगैरह इंक्लूड करना है, तो टेक्स्ट वगैरह इंक्लूड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वो करते हैं कि dim a as a string। String पे हम कुछ भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन एज ए टेक्स्ट फॉर्मेट, मतलब कि ऐसे नंबर, डेट, टाइम, वैल्यू, चाहे जो भी ABCD कुछ भी डालना चाहते हो जिसपे किसी भी तरह का कैलकुलेशन नहीं करना है, उसको आप स्ट्रिंग में डाल सकते हो। ठीक है। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि बाइट क्या डाले, इंटीजर क्या डाले, लॉन्ग डाले या बुलेट डाले, डेट या टाइम डाले, क्या डाले, कंफ्यूज है तो आप डिफाइन कर सकते हैं dim a as a variant. ठीक है, ए एज ए वेरिएंट, और ए पे आप जैसा डालेंगे उसी तरह से कैलकुलेट होगा। ठीक है sir.
Ji sir, dim a as object भी ले सकते हैं।
ऑब्जेक्ट, हाँ, डीम एज ए ऑब्जेक्ट होता है जब आप किसी अदर एप्लीकेशंस को, जैसे कि इंटरनेट को, आउटलुक को, ऐसे को आप होल्ड करना चाहते हैं तो एक सेकंड, ठीक है। और आप अगर वैल्यू को होल्ड करना चाहते हो तो हम कर सकते हैं कि dim r as a range, तो एक एरिया को होगा, तो हम यहाँ पे करते हैं सेट ऑब्जेक्ट पे, रेंज पे, सब पे सेट लगाते हैं, डायरेक्ट इक्वल नहीं करते हैं कि सेट are equal to हमने बोल दिया रेंज A1 से C15। अब जहां मुझे A1 C15 की जरूरत पड़ेगी मैं जस्ट are इस्तेमाल करूंगा।
जी सर।
यही नहीं, हम यहाँ पे एक वर्क भी कर सकते हैं। तो हम यहाँ कर देता हूं set W equal to active, sorry माफ कीजिएगा, वर्क बुक्स डॉट,
तो किसी बच्चे की आवाज़ आ रही थी।
वो हमारे जो युवराज है ना वो सोए नहीं है, आज उनकी जिद है कि वो मेरे साथ ही सोएंगे।
ओके सर, ठीक है।
और यहाँ पे फिर दीजिए with w equal to dot save as, यहाँ पे अपना लोकेशन डाल दीजिए जहां सेव करना है, डॉट पासवर्ड। तो आप इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। एंड तो आप एक वर्क को भी असाइन कर सकते हो वेरिएबल्स के ऊपर, जैसे कि यहाँ पे, हाँ बोलिए।
जी सर। जी सर, ये जो आपने डी में ऐसे डेट लिखा है, अब इसमें मैं जो data मेरे software से निकलता है 7000 8000 तक का रोड का टोटल data होता है, तो उसमें जो डेट फॉर्मेट आता है वो टेक्स्ट में आता है, एक्चुअली डेट फॉर्मेट में नहीं आता है।
हाँ तो इसे डेट में ले लोगे तो कन्वर्ट कर देगा।
तो ये जो आपने, तो मैं वही सोच रहा था सर, मुझे तो 15-20 मिनट लग जाते हैं बस उसको डेट फॉर्मेट में लाने, क्योंकि 1 से लेके 30 तक तारीख तक का डेट होता है वो।
क्यों? वो तो सिंपल है, आप टेक्स्ट टू कॉलम कर दो ना, अपने आप हो जाएगी, विद इन सेकेंड में हो जाएगा।
सर उसमें कॉमा वगैरह सब आता है। <laughs> नहीं होता सर।
तो टेक्स्ट टू कॉलम करके देखो तो सही पहले आप,
ट्राई किया था सर मैंने टेक्स्ट टू कॉलम।
ठीक है। अब क्वेश्चन इसमें आता है कि अगर यहाँ पे वेरिएंट में कि वेरिएंट जो है हमारा सब कुछ ले लेता है ऊपर ऊपर नंबर data में, बेसिकली ये ऑब्जेक्ट टाइप, नीचे जो बताया वो ऑब्जेक्ट टाइप है और ऊपर आपका data टाइप है, ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्ट जो है या रेंज है या वर्कबुक है या वर्कशीट है, वो आपका data टाइप में नहीं आएगा, वो आपका ऑब्जेक्ट टाइप में आएगा। दो तरह का वेरिएबल्स होते हैं, data type and object type. दो नहीं तीन होते हैं, एक होता है data टाइप, दूसरा होता है ऑब्जेक्ट टाइप और तीसरा होता है आपका इवेंट टाइप। तो ये वर्कबुक है, this is the event. हमने एक इवेंट को स्टोर कर दिया वेरिएबल के ऊपर, ठीक है, और इसको डिफाइन करने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो क्वेश्चन इसमें उठता है, हम नीचे के सब भूल जाए, हम वेरिएंट तक की बात करें तो हम क्यों डिफाइन करेंगे, हम डायरेक्ट वेरिएंट ना ले लें। तो वेरिएंट क्या करता है कि अपने आप को कन्वर्ट कर लेता है, तो हम बाकी झमेला क्यों करें। और यहां तक कि मुझे डिफाइन करने की भी जरूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं, डायरेक्टली मैं k equal to कुछ भी कर सकता हूं, तो ये झमेला क्यों रखें। तो इसके लिए आप एक Computer की एक थ्योरी को पढ़ना पड़ेगा। Computer की थ्योरी कहता है कि Computer के अंदर में कुछ भी होता है तो उसके लिए आपका एक स्पेस कैप्चर करता है system के अंदर, कि system के अंदर में वो एक स्पेस को कैप्चर करता है। तो अगर हम यहाँ पे कुछ कर रहे हैं तो ये स्पेस कैप्चर करेगा। तो अगर आप बाइट करते हो तो वह एक छोटा सा स्पेस 1 बाइट को करेगा, इंटीजर 2 बाइट करेगा, डबल 8 बाइट करेगा या 4 बाइट करेगा, इस तरह से एक साइज है। तो अगर आप करोगे तो जितना अगर वेरिएंट सबसे ज्यादा लेता है 32 बाइट के आसपास या 16 बाइट वेरिएंट लेता है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि हम साइज से क्यों घबराएं, मेरे पास तो जीबी में, टीबी में हार्ड डिस्क और जीबी में रैम है। तो एक सब्जेक्ट जो है हमारा, जैसे टीटी हमने सब्जेक्ट लिखा, एक मैक्रो लिखा, इसका एक मैक्सिमम साइज लिमिट है कि एक मैक्रो आप 255 केबी से ज्यादा नहीं बना सकते, ठीक है। तो कल के डेट में अभी तो छोटा मोटा मैक्रो पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब बड़े बड़े मैक्रो आप बनाओगे वहां पे आपको फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो वहां पे आपको इस चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि आपकी जो मैक्रो का वेरिएबल है उसके अकॉर्डिंग हो। और बात करते हैं रेंज वगैरह का, ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं कनेक्टिविटी करने के लिए, और रेंज का यूज होता है जैसे कि बड़े बड़े कल के मैंने लास्ट लास्ट क्लास में याद होगा मैंने आपको डायनेमिक रेंज पढ़ाया था, जिसमें बहुत सारे पेचीदे हैं, मतलब कि सिलेक्शन और वो क्या क्या चीजें थी उसमें। अगर मान लो एक एरिया को आपको 10 जगह यूज करना है तो आपको डायनेमिक रेंज सिलेक्शन का कंसेप्ट आपको 10 जगह इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आप एक जगह इस्तेमाल करें और उसको असाइन कर दे आर के ऊपर, किसी एक वेरिएबल्स के ऊपर, और फिर नेक्स्ट टाइम जहां जहां यूज करना है उस वेरिएबल का इस्तेमाल करें। फिर से आपको कैलकुलेट वो रो एंड कॉलम को निकालना और selection and up excel right down left ये सब ना करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए रेंज इस्तेमाल करते हैं। और इवेंट्स का इस्तेमाल इसलिए करते हैं ताकि मान लीजिए कि हम कुछ काम करने जा रहे हैं और उस पर हमें कई सारे काम करना है। तो एक जैसे मान लीजिए वर्कबुक डॉट ऐड है, तो मुझे सेव एज भी करना है, पासवर्ड भी देना है और कुछ और भी करना है मान लीजिए, ठीक है। तो उसके लिए आपको अलग अलग सारा वेरिएबल्स लिखना पड़ता, वर्कबुक का नाम वगैरह बहुत सारी चीज। क्या यहाँ आपने वर्क को असाइन किया कर दिया, ऐसे सीट पे करना चाहते हो सीट पे कर लो। तो ऐसे आप अपना फिल्टर वगैरह पिवट वगैरह बहुत सारे काम जो है इस तरह से इवेंट को असाइन कर सकते हो। तो कोई डाउट आप लोगों को?
सर टाइम के लिए कोई वेरिएबल नहीं है data टाइप?
डेट जो है डेट एंड टाइम दोनों के लिए होता है,
अच्छा।
ठीक है। तो मैं एक बार दोबारा रिपीट करता हूं, तीन तरह का data टाइप होता है। पहला होता है वेरिएबल, तीन तरह के होते हैं। पहला होता है data टाइप, जिसमें हम data स्टोर करते हैं अपना किसी भी तरह का टेक्स्ट, नंबर, data वगैरह, जो कि आपको byte, integer, double, long, boolean, date, string, variant है। दूसरा आता है ऑब्जेक्ट टाइप, जो कि हमारा ऑब्जेक्ट में है, ऑब्जेक्ट और रेंज होता है, ऐसे वर्कबुक, वर्कशीट ऐसे डिजाइन करते हैं, आगे चल के बताऊंगा, जो कनेक्टिविटी में इस्तेमाल किया जाता है। और तीसरा होता है इवेंट टाइप, जिसमें हम एक काम को, एक एक्शन को असाइन करते हैं, जैसे कि नीचे मैंने आपको बताया हुआ है। अब इसके बारे में डिटेल में आप जानना चाहते हैं तो आपके ड्राइव में एक बुक है जॉन वाकनबीच की, इसका Excel VBA power programming नाम है। उसके पेज नंबर 199 में जाइए तो 199 के आसपास की तकरीबन 5 से 10 पेज को आप पढ़ें तो आपको data टाइप के बारे में और ज्यादा जानकारी मिलेगी, और उस पर दिए गए एग्जाम्पल को भी करने की कोशिश करें। तो अभी आपको क्या करना है कि जॉन आपके ड्राइव में जो बुक है उस बुक का पेज नंबर 199 को ओपन करना है और उसके आसपास के 5 से 10 पेज को पढ़ना है और उसके दिए गए एग्जाम्पल को करना है, राइट।
जी सर।
उसके बाद कल की क्लास में हम आपको पढ़ाएंगे।